Ninja Kamui episode number 12। Episode की शुरुआत हीगान के डॉक्टर फ्रेंड से होती है। डॉक्टर को देखकर हीगान कहता है, मैं एकदम ठीक हूँ, मुझे किसी भी इलाज की जरूरत नहीं है। इस पर डॉक्टर कहता है, ये तो मुझे भी दिख रहा है, मैं अंधा नहीं हूँ, मैं तुम्हारे इमोशंस की बात कर रहा हूँ। तुमने जो अभी अपने जिगरी दोस्त के साथ लड़ाई की, जिसमें तुम दोनों को ही अपना सीक्रेट आर्ट यूज करना पड़ा। जाई का सीक्रेट आर्ट उसे उसकी बॉडी के लिमिट से भी कई गुना ज्यादा तेज बना देता है, जबकि तुम्हारा सीक्रेट आर्ट तुम्हारे सेंसेस को शार्प कर देता है, जिससे तुम जाई के हमलों को रोक सके। डॉक्टर की बात सुनकर हिगान कहता है, पर तुम्हें कैसे पता है कि ये हमारे सीक्रेट आर्ट थे? इसके बाद डॉक्टर अपना निंजा आर्ट यूज करता है और अपने असली रूप में बदल जाता है। हिगान डॉक्टर के असली रूप को देखकर चौंक जाता है और उसे चीफ कहकर बुलाता है। अगले सीन में हम ओजा के सीईओ की सेक्रेटरी डिली पर शिफ्ट होते हैं। डिली यामाजी के निंजाओं को बड़ी ही अच्छी तरह से धो रही होती है। इसके बाद डिली अपना रोबोटिक सूट पहन लेती है और यामाजी पर हमला करती है। ओजा का सीईओ ये सब सीन बाहर से हेलीकॉप्टर में बैठकर देख रहा होता है। डिली लड़ते हुए ओजा के सीईओ जोसेफ को याद कर रही होती है। हमें एक पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहां पर डिली जोसेफ को डेली अपडेट देती है। जोसेफ डिली से कहता है, हमारे प्लान्स के ऊपर तुम्हारा क्या विचार है? इस पर डिली कहती है, मेरा काम बस आपकी रक्षा करना है। इस पर जोसेफ कहता है, अगर हम गरीबी, पॉल्यूशन, भेदभाव इनके ऊपर सोचे तो हम कभी भी एक पक्ष के ऊपर डिसीजन नहीं ले पाएंगे। इंसान की सोच समझ से आजाद होनी चाहिए, तभी हम एक बड़ा बदलाव ला सकते हैं। इसके बाद हम प्रेजेंट सीन में आते हैं। डिली कहती है कि ओजा के बिना भी दुनिया बदल सकती है, जोसेफ जब तक तुम जिंदा हो। आगे यामाजी डिली से कहता है, ये सब बकवास है, अब समय बदलने वाला है, अब निंजा हर एक चीज पर राज करेंगे। मुझे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा कि तुमने हमें धोखा दे दिया। इस पर डिली कहती है, मैं अब बदल गई हूँ, मुझे जोसेफ पर पूरा विश्वास है, वो समय को बदल सकता है, उसने हम सभी को चेंज करके पहले से ज्यादा पावरफुल बना दिया है। ऐसा बोलते हुए डिली यामाजी पर पूरी पावर से हमला करती है। पर हम देखते हैं कि यामाजी के पास भी एक पीला रोबोटिक सूट होता है। उस सूट को देखकर डिली चौंक जाती है। डिली कहती है, यह अब तक के रोबोटिक सूट का सबसे परफेक्ट वर्जन है। यामाजी कहता है, जोसेफ को पता है कि पावर कैसे बनाई जाती है, पर उसे ये नहीं पता कि हम निंजा अंदर से खाली होते हैं, हमारे अंदर ना कोई इमोशन होता है ना कोई अहंकार। ऐसा बोलकर यामाजी डिली पर हमला करता है। डिली और यामाजी के सूट्स जब आपस में टकराते हैं तो इससे इतनी ज्यादा पावर जनरेट होती है कि ओजा सिटी के चारों ओर लगा हुआ बैरियर टूट जाता है। यामाजी का हमला डिली का रोबोटिक सूट सह नहीं पाता। इसके बाद यामाजी डिली को तलवार से मार देता है। जोसेफ हेलीकॉप्टर से ये सब देख रहा होता है। इसके बाद हम फिर से हीगान पर शिफ्ट होते हैं। हीगान चीफ से कहता है, आखिर तुमने अब तक मेरी हेल्प क्यों की? मैंने वैसे भी निंजा कोड को तोड़ दिया है। इस पर चीफ कहता है, निंजा कोड निंजाओं के लिए एक श्राप है जिससे निंजाओं को कैद कर लिया जाता है। हम देखते हैं कि चीफ और हीगान के चारों ओर बहुत सारी जंजीरें आ जाती हैं। उन्हें देखकर हीगान हैरान हो जाता है। आगे चीफ हीगान से कहता है, निंजा ऑर्गेनाइजेशन बहुत ही पुरानी है, हमने बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को पीछे छोड़ दिया था, हमने अंडरवर्ल्ड पर भी राज किया है, पर कुछ समय पहले जापान अपनी रक्षा के लिए हमें छोड़कर किसी दूसरे को हायर करना चाहती थी, क्योंकि हम लोग भले ही न्यू टेक्नोलॉजी अपना लें, पर हम जो सदियों पुराने कोड को फॉलो कर रहे हैं उसकी वजह से हम लोग पिछड़ चुके हैं। मैंने कई रास्ते खोजे जिस पर एक निंजा चल सके, पर मुझे हमारे कोड के अलावा कुछ और पता नहीं चला। तब मुझे एहसास हुआ कि मैं एक बूढ़े निंजा के अलावा और कुछ नहीं हूँ जो बस एक पुराने कोड से जकड़ा हुआ है। उसके बाद मैंने खुद को छिपा लिया और ऑर्गेनाइजेशन के इतिहास के बारे में पढ़ना शुरू किया। तब मुझे तुम्हारे और मारी के बारे में पता चला। इसके बाद सारा सीन चेंज हो जाता है। चीफ डॉक्टर बनकर मारी से बात कर रहा होता है। चीफ मारी से कहता है, मैंने तुम्हारे अंदर कुछ बदलाव नोटिस किए हैं। तुम्हारे हार्ट के अंदर लहरों में सजगता है और थोड़ी नरमता है, जो एक निंजा के लिए बहुत ही अजीब है। मैंने ये चीज दो और निंजाओं के अंदर महसूस करी है। एक दूसरे के लिए दोस्ती होना कोई बुरी बात नहीं है, पर मैं एक चीज को लेकर बड़ा श्योर हूँ कि तुम सभी के अंदर एक ना एक दिन इमोशन जरूर पैदा होंगे। ये सुनकर मारी कहती है, मुझे नहीं पता, पर क्या तुम इस चीज को चीफ को रिपोर्ट करने वाले हो? इस पर डॉक्टर बना हुआ चीफ कहता है, नहीं, पर यह बात तुम याद रखना, जो निंजा कोड को तोड़ते हैं उनको मरना ही पड़ता है। क्या तुम्हें यह स्वीकार है? इस पर मारी कहती है, मुझे नहीं पता क्या होगा, मैं सब कुछ किस्मत के भरोसे नहीं छोड़ सकती हूँ, मैं केवल अपनी दिल की सुनूंगी। आगे सीन खत्म होता है। चीफ और हीगान एक समुद्र के सामने खड़े होते हैं। चीफ हीगान से कहता है, पुराने जमाने में सभी निंजा एक दूसरे से बेहतर बनने के लिए लड़ते रहे, पर कोई भी चेंज नहीं आया, पर तुम दोनों की वजह से निंजाओं के लिए फ्यूचर फिर से खुल गया। मैंने तुम तीनों के ऊपर नजर रखी। एक निंजा केवल एक सोल्जर नहीं है जो लड़ता रहता है, निंजा को अपने दिल की सुननी चाहिए जो उसकी तलवार को दिशा दिखाता है। तुम तीनों को देखकर मुझे तो यही लगा। मैंने यामाजी को भी देखा है, यामाजी के विचार भले ही अलग हो, पर वो भी निंजाओं के लिए एक सुनहरा भविष्य चाहते हैं। इसके बाद हम चीफ और यामाजी की कॉन्वर्सेशन दिखाई जाती है। यामाजी चीफ से कहता है, अब से निंजा किसी के नीचे काम नहीं करेंगे, निंजा खुद जो चाहे वो करेंगे, उन्हें किसी के ऑर्डर की जरूरत नहीं होगी। इस पर चीफ कहते हैं, निंजाओं को पीस पर ध्यान देना चाहिए, इस तरह से ना जाने कितने लोगों की जान जाएगी। यामाजी कहते हैं, मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता, मेरा गोल इन सब से कहीं ऊपर है। चीफ यामाजी की बातों से संतुष्ट नहीं होता, इसीलिए यामाजी चीफ पर हमला करके उसकी गर्दन काट देता है। चीफ हीगान से कहता है, यामाजी ने जो रास्ता चुना है उससे कोड और ज्यादा स्ट्रिक्ट हो जाएगा। आगे चीफ के मरने के बाद यामाजी ऑर्गेनाइजेशन को खुद कंट्रोल करने लग जाता है। हीगान चीफ से कहता है, तुम तो आखिर मेरे सामने जिंदा कैसे हो? चीफ कहता है, तुमने ये बात तो सुनी होगी ना, एक बिल्ली की नौ जिंदगियां होती हैं। मैं जिंदा जरूर हूँ, पर मेरी सारी निंजा पावर्स जा चुकी हैं, इसीलिए मैं यामाजी का सामना नहीं कर सकता हूँ। इसके बाद चीफ हीगान के सामने सर झुकाता हुआ कहता है, अब तुम हमारी आखिरी उम्मीद हो, तुम ही हम निंजाओं को भाग्य की जंजीरों से आजाद करवा सकता है। इस पर हीगान कहता है, मुझे निंजाओं से कोई मतलब नहीं है, पर जिन लोगों ने मेरी जान बचाई है मैं उनके लिए जरूर लड़ूंगा। अगले सीन में हम ओता सिटी पर शिफ्ट होते हैं। यामाजी और डिली के बीच हुई फाइट की वजह से सिटी में पैनिक हो गया होता है और सारे नेटवर्क कनेक्शन भी बंद हो चुके होते हैं। लोग ओजा सिटी को छोड़कर जा रहे होते हैं। माइक फिर से अपने बॉस के पास जाता है और उसे ओजा के खिलाफ सबूत के बारे में बताता है। माइक का बॉस कहता है, तुम सबूत को मेरे हवाले कर दो, मैं यकीन दिलाता हूँ कि तुम्हारे दोस्तों को कुछ नहीं होगा। इस पर माइक कहता है, बिल्कुल नहीं, मुझे चाहिए कि तुम जोसेफ को अरेस्ट करो, इसके साथ ही तुम खुद जाकर लोगों को ओजा के बारे में बताओ। माइक का बॉस कहता है, ऐसा नहीं हो सकता, अगर मैं अकेले जाता भी हूँ तो उससे कुछ नहीं होगा, क्योंकि जब भी कोई बड़ी कंपनी कोई घोटाला करती है तो उसके ऊपर बहुत सारे बड़े बड़े लोग होते हैं जो इससे प्रॉफिट कमा रहे होते हैं। हम दोनों ही अब बूढ़े हो चुके हैं, तुम्हें अब तक ये बात समझ जानी चाहिए। इस पर माइक कहता है, ठीक है, मैं ये सब खुद कर लूंगा। तभी माइक के बॉस को एक दूसरे एफबीआई एजेंट का कॉल आता है जो उसे बताता है कि ओजा कंपनी का डाटा किसी ने लीक कर दिया है। हमें पता चलता है कि जेसन ने ओजा के बारे में सारी इंफॉर्मेशन पब्लिकली लीक कर दी होती है। इसमें उन सभी लोगों के नाम होते हैं जो यूएस गवर्नमेंट, एफबीआई और बड़ी बड़ी कंपनियों की अच्छी पोस्ट पर होते हैं, पर कुछ इंपॉर्टेंट लोगों के नाम हाइड किए होते हैं। माइक कहता है, तुम अगर हमारी हेल्प नहीं कर सकते हो तो हम खुद कर लेंगे। माइक कहता है कि यूएस डिफेंस सेक्रेटरी ने ओजा कंपनी को निंजाओं का यूज करने दिया जो मिलिट्री के पास थे। अगर ये बात मीडिया में आ गई तो सोचो क्या होगा। इस पर माइक का बॉस कहता है, तुम्हें क्या लगता है तुम एफबीआई और मिलिट्री दोनों को एक साथ ब्लैकमेल कर सकते हो? माइक कहता है, मैंने ये सब तुम्ही से सीखा है, जो सच है उसका साथ देना। मुझे पता है तुमने अभी भी सच का साथ नहीं छोड़ा है। ऐसा बोलकर माइक अपना बॉस को मनाने की कोशिश करने लगता है और माइक इस चीज में कामयाब भी हो जाता है। आगे माइक का बॉस अपने एजेंट से रूम के कैमरे को ऑफ करने का ऑर्डर देता है और कहता है, मैंने जो साइड चुनी है मेरे लिए वही जस्टिस है, मैं कोई कच्चा खिलाड़ी नहीं हूँ जो तुम्हारी मोटिवेशनल स्पीच में फंस जाऊंगा। चलो इसे पहले की तरह सुलझाते हैं। ऐसा बोलकर दोनों लोग आपस में लड़ने लगते हैं। इसके बाद हम यामाजी और जोसेफ पर शिफ्ट होते हैं। यामाजी अपने निंजाओं की रोबोटिक फोर्स के साथ रेडी होता है। दूसरी तरफ जोसेफ टीवी पर न्यूज देखता है कि एफबीआई ने उसके खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी कर दिया है। इस पर जोसेफ कहता है, मैं इतनी जल्दी हार नहीं मानूंगा। हम देखते हैं कि जोसेफ डिफेंस सेक्रेटरी को सभी ओजा पावर प्लांट्स को उड़ाने की धमकी देता है, जिससे हर एक पावर प्लांट के 100 किलोमीटर के दायरे में सब कुछ तबाह हो जाएगा और इससे लाखों लोगों की जान जाएगी। इस न्यूज को माइक और उसका बॉस भी सुन रहा होता है। आपस में लड़ाई की वजह से दोनों लोगों के मुंह सूजे हुए होते हैं। माइक कहता है, ये सब धमकी दे रहा है जिससे हम इसे देश से बाहर जाने दे। माइक का बॉस कहता है कि बस इतना ही नहीं, ऊपर से ऑर्डर आ गया है, हमें ये इन्वेस्टिगेशन छोड़नी होगी, दूसरी टीम इसे हैंडल करेगी और उन्होंने पहले ही जोसेफ को पकड़ने के ऑर्डर दे दिए हैं जिससे उसका मुंह चुप कराया जा सके। आगे हम देखते हैं कि निंजा डिफेंस ऑफिस पर हमला कर देते हैं और धीरे धीरे करके पूरे शहर पर कब्जा करने लगते हैं। यामाजी कहता है, अब समय आ गया है कि सभी लोग निंजाओं की असली पावर को पहचाने। हमने जो कई सदियों से सोच रखा था उसे पूरा करने का वक्त आ गया है।